कुंक्स तो आज बनाने जा रहे हैं और तो हम ये कुकिज बनाएंगे ई demographic जो जो कोकुनेट होता है उससे लेखिए ट्रल होकोनेट था उसे मैंने कदु कस कर लिया है और इस तरह से इसका पौड़र बना लिया है तो इसका मेजरमेंट देखी 50 ौस को को करेश करके लिया उस मैंने 10 ग्राम शुगर ले लिया है अब इस में डालेंगे शुगर पॉडर जयरे पोडल आप जिए पॉडर बना लिया। लिया है इस तरह से आप मेजरिंग में देख सकते हो कि यह 50 ग्राम है अब हम इसमें एड़ करेंगे आपको परफेक्ट मेजरमेंट बता रही हो अगर आप इस मेजरमेंट के अनुसार कुकिस बनाएंगे तो वो परफेक्ट ही बनेगी आप जरूरी से ट्राइ करें देखे मै हमे यहने 50 ग्राम ले लिया है अब मैं इसमें डालोंगी इसमें हम डालेंगे मैदा यह लिया है आप मेजरिंग इस कीowane पे देख सके हो confident मेजर किया है आपको जिखेंगा सामने से के State Science 100 g मैदा है और इसमें अब हम डालेंगे बटर तो बटर आप फ्रीज में अगर रखे हुए हैं तो आप पहले उसे 2-3 गंटे पहले फ्रीज से बाहर रख दें ताकि थोड़ा सा मिल्ट हो जाए तो यह देखे मैंने बटर 2-3 गंटे पहले ही फ्रीज से बाहर कर रख दिया थ अब हम 80 g बटर लेंगे तो इस तरह से अप मेजरिंग स्केल में देखे होगे कि मैंने परफेक्ट 80 g बटर लिया है अब हम इसमें एट करेंगे 1 टेस्पून स्वरी 1-2 टेस्पून मिल्क पॉडर देखे अब इन सभी को मैं हाथों से मिक्स कर लोंगे इस तरह से हलके हाथ सब्सक्राइब को से ये मिक्स कर लिया है तो देखिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है आपके जो को कॉकुनट के जो ड्राइ-कोकॉनट है उसके love जो है ब्लैक के रूप में अभी अच्छे से मिक्स हो गया है तो चलिए अब हम इसे इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे इस तरह से देखिए अपने हाथों की साहता से इस तरह से बॉल्स बना लें जैसे मैं बना रही हूं और जब यह बॉल्स बनाना आप स्टार्ट करें तो अब क्या करें तो प्रेशियो के लिए रगतें तक आपका ओं भी जो है प्रीट हो जाएगा तो और प्रीफट डिग्विए ठेहिए धगे आपि उसे प्रियिड कर साथ ने के लिए लुए लगतें तब तक मैं यह बना लाँ विए आप चाहे तो किसी तरह का भी शेप दे सकती है कुकी इसका आपके पास कुकी कटर हो तो उससे भी जो है अब डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन दे सकती है तो यह मैं अगर आपके पास कुकी कटर ना हो तो आप सिर्फ हातों से ही इस तरह से छोटे-चोटे बॉल्स बना लें हलका सा प्र तो मैं सिंपल सिफ आपको दिखाने के लिए बनाऊंगी तो दिखें मैं कैसे बनाती हूँ अब क्या करें कि आप इसके बॉल्स बना ले और अगर आप सारे कुकी कटर से बनाना चाहते हैं तो कोई भी प्लास्टिक ले ले या नीचे स्लेप पे भी आप इसे इस तरह से डाल आपका कुकी कटर से इस तरह का राउंड शेप आजाएगा परफेक्ट राउंड शेप तो यह मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए इस तरह से बताया है और मैं नौर्मल यहांस से ही करती हूँ क्योंकि कोकोनट कुकीज है तो यह बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और बहुत इसे क्या करेंगे ओवन में डाल देंगे तो इस तरह से मैंने ओवन को पहले ही मैंने बताए कि प्रीषी के लिए मैंने इसे रख रखाता तो इसे अब हम 20 मिनट्स के लिए ओवन में रख देंगे और हां वे में हमारे दोनों रड़ जो आउन होने चाहिए सिंगल रडन न इसके बाद मैंने निकाला मुझे लगा कि नहीं थोड़ा से और इसमें 5 मिनिट्स चाहिए इसलिए मैं आपको बता रही हूं कि मुझे 20 मिन्स लगें तो आप भी मिनिमम 20 मिन्स तो आपको रखना परेगा देखिए कुकीज तयार हो गया है और यह देखिए कितना सॉफ्ट ह है जब आप इसे देखिए हां से यह आपको जो है बिना तोड़े वे जो है यह टूट रही है तो आप भी जरूरी से ट्राइब करें और क्याश्ट